डेली राउंडअप में आप लोगों का स्वागत है। आज के प्रमुख मुद्दे की बात करें तो पांच पाकिस्तानी सैनिकों को जो है सीमा पार जो है मार गिराया गया है। जिस तरह से आज आर्मी द्वारा ये कंफर्म भी किया गया है, जो पुंछ इलाके से स्ट्राइक हुई है। और उसके साथ साथ एक और मुद्दा है जिसके ऊपर हम बात करेंगे, लश्कर तैयबा का एक आतंकवादी जो है आज पुलिस द्वारा अरेस्ट कर लिया गया घाटी में, जो कि एक बड़ी ही कामयाबी है Jammu Kashmir पुलिस के लिए भी। आइए बात करते हैं आज की प्रमुख सुर्खियों की। पहली हेडलाइन की बात करें तो आज सुरक्षा कर्मियों के ऊपर आतंकवादियों द्वारा एक ग्रेनेड से हमला कर दिया। ये सेंटर कश्मीर ज़ीरो ब्रिज की खबर है, जहां पर आज दोपहर के टाइम जो है आतंकवादियों द्वारा सेना के ऊपर जो है हमला किया गया, जिसके अंदर जो है एक एएसआई Jammu Kashmir पुलिस के वो घायल हो गए और साथ में दो ट्रैफिक पुलिस कर्मी भी घायल हो गए। तीनों लोगों को जो है स्प्लिंटर्स इंजरीज आई हैं और तीनों का जो जो उनका इलाज है वो स्किम्स हॉस्पिटल में चल रहा है। फ़िलहाल उनकी जो हालत है वो ठीक बताई जा रही है। अगली खबर की बात करें तो आज कुछ लोगों ने और नेशनल कॉन्फ्रेंस में ज्वाइन किया, जिसके जिसकी सदारत जो है वहाँ पर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने की। और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने एक बार फिर से Jammu Kashmir और लद्दाख को खुल के नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए वोट देने के लिए कहा है। और उन्होंने ये भी कहा है कि खाली आपको नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन ही नहीं करनी है, बल्कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए आपको वोट भी देने हैं और नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए काम भी करना पड़ेगा। वह उन्होंने ये कहा कि सिर्फ आज राम मंदिर का नाम लेके जो है भारतीय जनता पार्टी वोट मांग रही है, लेकिन राम जो है सबके हैं। और उन्होंने आज एक बार फिर से कहा कि रिलीजन को बेस बनाकर ना कोई भी पॉलिटिक्स करे। अगली खबर की बात करें तो आज जम्मू कश जम्मू यूनिवर्सिटी के अंदर जो है काफ़ी युवकों ने, काफ़ी स्टूडेंट्स ने जो है आज प्रदर्शन किया। उनका प्रदर्शन करने का कारण था जो एसएससी द्वारा एक ऑर्डर निकाला गया, जिसके अंदर आरईटी टीचर्स को जो है एडजस्ट करने के लिए कहा गया है। और उनका ये कहना है कि आ, हमारा हक मार के जो है बाकी लोगों को हक देना ये सही नहीं है। और आज स्टूडेंट्स ने ये भी कहा कि गवर्नर साहब कोई सेंटर का पाथ निकाले जिससे इस चीज़ का जो है हल हो सके। अगली खबर की बात करें तो आज लाइन ऑफ कंट्रोल पुंछ पे जो है आर्मी द्वारा ये कहा गया कि पांच पाकिस्तानी सोल्जर्स जो हैं वहाँ पर मार गिराए गए हैं, जो पाकिस्तान की तरफ जो है हमारी इंडियन आर्मी द्वारा एक स्ट्राइक की गई है। लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह ने ये बात आज जो हमारे पत्रकारों के साथ बातचीत करते हुए पुंछ में कही, जिसके जिसके बारे में अगर बात की जाए तो एक बड़ी चीज़ है कि जो बार बार पाकिस्तान जो है इस साल की शुरुआत से ही फायरिंग कर रहा है, हमारी चौकियों को टारगेट किया जा रहा है, तो उनको जो है एक बड़ा जवाब दिया गया है। एक बड़े जवाब में जो है इंडियन आर्मी ने स्ट्राइक किया है और उसके अंदर जो है पांच पा, पाकिस्तानी जो सैनिक है उनकी मृत्यु हुई है। अब बात करते हैं आज की प्रमुख मुद्दे की। पहला बात तो आज हम ये करेंगे कि आज एक और आतंकवादी को जो है गिरफ्तार कर लिया गया है, जहां पर एक आज ग्रेनेड की ग्रेनेड हमला हुआ घाटी में, उसके अंदर जैश ए मोहम्मद द्वारा, जैश ए मोहम्मद तंजीम द्वारा जो है पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली गई है। वहीं लश्कर तैयबा द्वारा जो है आज आज एक आतंकवादी जो काफ़ी देर से एक्टिव था घाटी के अंदर, उसे आज हमारी Jammu Kashmir पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये बड़ी बड़ी बात है कि लश्कर तैयबा की जो है कमर तोड़ के रख दी है हमारी हमारी Jammu Kashmir पुलिस ने। और Jammu Kashmir पुलिस जो है उसने जो है हमारी Jammu Kashmir पुलिस की एसओजी ग्रुप द्वारा इस लश्कर तैयबा आतंकवादी को गिरफ्तार किया गया है कुलगाम डिस्ट्रिक्ट से। ये साउथ कश्मीर की खबर है। और ख़बर ये भी आ रही है कि ये चहलान विलेज का रहने वाला था साउथ कश्मीर का, जिसका नाम मुबारक अहमद डार बताया जा रहा है, जो जिसके पिता का नाम अब्दुल रहीम डार। ये आ, आ, बिल्कुल साउथ कश्मीर का रहने वाला था, जिसको आज गिरफ्तार किया गया है एसओजी की टीम द्वारा। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये पिछले अक्टूबर से ये आतंकवादी जो है काफ़ी देर से एक्टिव था और लश्कर तैयबा के साथ ज्वाइन कर गया था। और काफ़ी देर से पुलिस जो है इस आतंकवादी के फिराक में भी थे कि किस तरह से इस आतंकवादी को जल्द से जल्द जो है पकड़ा जाए और उसके बाद जो है इस आतंकवादी को जो है हवाले किया जाए। जो बड़ी बात है कि अगर ये आतंकवादी पकड़ा गया है तो ये एक बड़ी कामयाबी है। अब मैं आपको सुनवाता हूँ क्या कहा लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह ने अपनी प्रेस वार्ता में।
क्या कहाँ तक माना जाएगी ये बात?
आपके सवाल के अंदर ये जवाब जाहिर है कि पिछले कुछ दिनों के अंदर जो आपने रिपोर्ट बताई कि पांच पाकिस्तानी मारे गए, ये इस चीज को दर्शाता है कि भारतीय सेना हर समय जो भी पाकिस्तान कोई गलत काम करता है उसको मुंह तोड़ जवाब देती है।
मुंह तोड़ जवाब ये कहना है रणबीर सिंह का, जिन्होंने ये कह दिया है कि पाकिस्तानी आर्मी को मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। मुंह तोड़ जवाब दिया है, एक बार आप फिर से सुन लीजिए।
ये बात।
आपके सवाल के अंदर ये जवाब जाहिर है कि पिछले कुछ दिनों के अंदर जो आपने रिपोर्ट बताई कि पांच पाकिस्तानी मारे गए, ये इस चीज को दर्शाता है कि भारतीय सेना हर समय जो भी पाकिस्तान कोई गलत काम करता है उसको मुंह तोड़ जवाब देती है। और ये मैं आप सबके जरिए सबको यकीन दिलाना चाहता हूं कि भारतीय सेना पाकिस्तान से एक कदम आगे है।
भारतीय सेना पाकिस्तान से एक कदम आगे है, ये कहना है रणबीर सिंह जी का, जिन्होंने आज प्रेस वार्ता में ये साफ कहा कि पांच जो है पाकिस्तानी सोल्जर्स को सीमा पार जो है मार गिराया गया है और ये आर्मी की तरफ से एक बड़ी कार्रवाई की गई है, एक बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक की गई है, क्योंकि जिस तरह से लगातार पाकिस्तान जो है यहाँ पर फायरिंग कर रहा था और अभी आप जानते ही हैं दो दिन पहले भी एक असिस्टेंट कमांडेंट बीएसएफ के विनय वो भी शहीद हो गए। पाकिस्तान की तरफ से स्नाइपिंग की गई, एक बड़ा ही कायराना हरकत पाकिस्तान की जो हर बार चलती रहती है और इस कायराना हरकत के अंदर जो है हमारे एक बीएसएफ के असिस्टेंट कमांडेंट विनय जो हैं शहीद हो गए। और बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान को एक करारा जवाब दिया गया है और पाकिस्तान को इस करारे जवाब के अंदर जो है शायद पाकिस्तान जैसा एक जो नापाक देश है उसको एक करारा जवाब मिलने के बाद थोड़ी सी समझ आएगी कि किस तरह से आप जो है सीज़ फायर का उल्लंघन करेंगे, किस तरह से आप जो है हमारी भारतीय सीमाओं को, हमारे भारत में रहने वाले सिविलियंस को टारगेट करेंगे, हमारे जितने भी लाइन ऑफ कंट्रोल व इंटरनेशनल बॉर्डर के समीप जो घर हैं उनको बार बार टारगेट किया जाता है। तो एक बड़ी स्ट्राइक है हमारी इंडियन आर्मी की तरफ से और पाकिस्तान को जो है एक एक कड़ा संदेश भी दिया है जिसके अंदर पांच पाकिस्तानी सोल्जर्स जो है मारे गए हैं। और बड़ी चीज़ ये भी है कि पाकिस्तान को ये भी जवाब दिया है लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह ने कि कहीं ना कहीं अगर पाकिस्तान सर उठाने की कोशिश करेगा तो उसका सर जो है कुचल दिया जाएगा और भारत जो है पाकिस्तान से दस कदम आगे है। और दूसरी बड़ी चीज़ ये है कि साउथ कश्मीर में एक लश्कर तैयबा आतंकवादी जो लश्कर तैयबा ग्रुप के साथ जुड़ा हुआ था उसको आज Jammu Kashmir पुलिस द्वारा एसओजी द्वारा जो है अरेस्ट किया गया है। ये बड़ी कामयाबी है। एक दिन पहले भी एक आतंकवादी इसी तरह से अरेस्ट किया गया था, उससे पहले नौ लोगों को एनआईए के हवाले भी किया गया। तो आतंकवादी जहां पर मारे भी जा रहे हैं, वहीं जो आतंकवादी बचे कुचे हैं वो कुछ अरेस्ट भी हो रहे हैं। अपील तो यही है जो आतंकवाद के रास्ते में चले गए अपने आप को सरेंडर कर दें, वरना उनके जो बाकी आतंकियों का जो हाल हुआ, जो कमांडर्स का हाल हुआ, कहीं उनका भी ना हो जाए। तो आप लोग सरेंडर कर दें तो काफ़ी अच्छी बात है। ये आज का डेली राउंडअप का मुद्दा था। हमारा पेज लाइक करना ना भूलें। हम आपको यूट्यूब पे मिलेंगे, हम आपको Instagram पे मिलेंगे, हम आपको Twitter पे मिलेंगे, हर जगह पे फॉलो करें। यूट्यूब पे आप सर्च करें JK media, Subscribe करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तब तक के लिए देखते रहें JK media. आशीष कोहली, कैमरामैन अशोक चलोत्रा जी के साथ JK media के लिए।